Hey guys, welcome to Eduporium classes, myself kakun. आज की वीडियो होगी बहुत ही इंटरैक्टिव क्योंकि आज हम एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक को हिट करेंगे इस वीडियो में, जो है हैज़, हैव और हैड का यूसेज। वीडियो में इस कॉन्सेप्ट को समझाने से पहले सबसे पहले हम ये समझेंगे कि हैज़, हैव, हैड आखिर होता क्या है और हमें इसका यूज़ क्यों करना पड़ता है। Stay tuned to Eduporium classes. So video की शुरुआत हम करेंगे बिल्कुल ज़ीरो से, बिल्कुल स्क्रैच से, ये समझते हुए कि आखिर ये हैज़, हैव, हैड होता क्या है, क्योंकि इसका कन्फ्यूजन सिर्फ आप तभी दूर कर पाएंगे जब सबसे पहले आपको इसके कॉन्सेप्ट की क्लैरिटी होगी। तो जैसे कि यहाँ पे हम देखें, verbs की डेफिनेशन से शुरुआत करेंगे। Verb यानी कि कोई भी क्रिया शब्द जिससे हमें काम होने का पता चलता है। Verb दो तरीके के होते हैं, एक main verb होता है, एक auxiliary verb होता है। अगर आपने हमारी डू, डज, डिड वाली वीडियो देखी है तो उसमें भी हमने पहली स्लाइड की शुरुआत बिल्कुल इसी कॉन्सेप्ट से करी है। ये कॉन्सेप्ट आपके लिए समझना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि अगर आपको main verb और एक हेल्पिंग verb के बीच में अंतर पता होता है तो चीज़ें समझनी हमारे लिए आसान हो जाती हैं। Main verb वो verb होता है, वो वर्ड होता है किसी सेंटेंस में जो हमें एक्शन शो करता है, जिससे हमें ये पता चलता है कि क्या काम हो रहा है सेंटेंस में। जैसे कि वर्क काम करना, स्लीप सो जाना, और जैसे कि गो चले जाना। ये कुछ ऐसे शब्द होते हैं जिनसे हमें एक्चुअल में ही पता चल रहा है कि क्या काम हो रहा है। फिर एक होते हैं हमारे auxiliary verb. Auxiliary verbs हमारे वो verb होते हैं जो हमारे main verb का टेंस डिसाइड करते हैं। टेंस यानी कि जिसको हम Hindi में कहते हैं काल। काल मतलब इस काम के होने का क्या समय है, क्या वो अभी हो रहा है present tense में, क्या वो बीते हुए वक्त में हुआ था past tense में, या फिर वो आने वाले वक्त में होगा future tense में। ये हमें डिसाइड करने में मदद करता है हमारा auxiliary verb. तो आज की वीडियो में होते तो बहुत सारे auxiliary verb हैं, मैं आपको कुछ एग्जाम्पल्स बता देती हूँ। Is, am, are, do, does, did और बहुत सारे, लेकिन आज की वीडियो का जो हमारा फोकस रहेगा वो होंगे हमारे तीन इसी तरह के auxiliary verb जो होते हैं हैज़, हैव और हैड। आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले मैं आपको ये क्लियर, क्लियर करूंगी नेक्स्ट स्लाइड में कि ये किस तरीके से आपको इस main verb का टेंस या समय डिसाइड करने में मदद करते हैं। आगे बढ़ने से पहले, जैसे कि हमने do, does, did वाली वीडियो में हमने बहुत अच्छे से सीखा था कि कब हमें present tense में कब डू का इस्तेमाल करना है, कब डज का, कब डिड का, ठीक उसी तरीके से has, have, had के भी कुछ रूल्स होते हैं। देखिए, हमारा जो मेन ऑक्सिलरी verb होता है वो has होता है। Present tense, past tense, future tense के हिसाब से वो अपने रूप बदलता है। किस तरह? अगर present tense में सिंगुलर सब्जेक्ट की बात हो रही है, शी, ही, रीता, मोना, किसी का नाम, तो हम हमेशा has का इस्तेमाल करते हैं। प्लूरल सब्जेक्ट की बात हो रही है, दे, किड्स, पीपल, तो इस तरह के टाइम पे हम हमेशा have का यूज़ करते हैं। एक एग्जाम्पल देखते हैं, she has gone to the market. यहाँ पे she singular subject है तो हम क्या यूज़ करेंगे? Has. इसी तरह he has gone to the market, Meeta has gone to the market. Plural अगर आ जाता है दे, अनेक लोग, they have gone to the market. यहाँ पे प्लूरल रूल में आपको एक बात बहुत ध्यान रखनी है कि आई और यू, ये दो ऐसे एक्सेप्शनल सिंगुलर सब्जेक्ट हैं। देखिए, आई मतलब मैं अकेली, यू मतलब आप अकेले, ठीक है। लेकिन उसके बावजूद, सिंगुलर होने के बावजूद ये हमेशा अपने साथ have का यूज़ करते हैं। ये ये बात आपको अपनी लाइफ टाइम के लिए बहुत अच्छे से याद कर लेनी है। I have gone to the market, you have gone to the market. कभी भी क्या ऐसा सुना है I has gone to the market, you has? नहीं, ये यूसेज गलत होता है, ठीक है। अब देखते हैं past tense के बारे में। past tense कुछ ऐसा बताता है कि आप past tense में अगर आपका सब्जेक्ट चाहे सिंगुलर हो चाहे प्लूरल हो, एक आदमी की बात हो या एक से ज़्यादा की बात हो, आप हमेशा had का ही यूज़ करेंगे। आसान है ना ये बात याद करने में। सो, जैसे यहाँ पे she had fever yesterday, उसको कल बुखार था। यहाँ पे शी अकेली सब्जेक्ट है तो उसके साथ हमने had यूज़ किया। बट यहाँ पे अगर दे भी होता, ठीक है, तो दे के साथ भी हम had ही लगाते हैं, they had fever yesterday. अब अगर आई होता, I had fever yesterday, you had fever yesterday. तो past tense में हमें चीज़ें याद रखनी ईजी होती हैं कि किसी भी तरह का सब्जेक्ट हो, verb, auxiliary verb तो had ही आएगा। future tense में अगर हम यूज़ देखेंगे हमारे has का, तो हम क्या देखेंगे कि सिंगुलर या प्लूरल सब्जेक्ट कोई भी हो, हमारा has have के फॉर्म में चेंज हो जाता है। जैसे she will have a class tomorrow, यहाँ पे शी पे अगर हम ध्यान दें तो हम सिंगुलर सब्जेक्ट की बात कर रहे हैं, लेकिन कभी भी हम she will has a class tomorrow नहीं बोलेंगे, she will have a class tomorrow, ठीक है। फिर इसी तरीके से अगर हम शी की जगह अब ज़्यादा लोगों को रख दें, यानी कि they, they will have a class on Friday या they will have a class tomorrow, तो यहाँ पे भी हमने देखा कि दे के साथ हमने have का ही यूज़ किया है।
तो जब आप अपने present, past और future tense के बारे में क्लियर हो जाएंगे कि हम has have had को किस तरीके से उसके फॉर्म को चेंज करेंगे, तो आगे इस वीडियो में जो हमारे यूजेस आने वाले हैं has have had के, उनको समझने में आपको बिल्कुल दिक्कत नहीं होगी। हम समझेंगे कि हमारे auxiliary verb हमारे main verb की हेल्प किस तरीके से करता है। तो कुछ एग्जाम्पल से देखते हैं। शुरू करने से पहले एक बात, एक रूल इस पूरी वीडियो के लिए जो आपको अपने दिमाग में बहुत अच्छे से फिट कर लेना है, वो ये है कि जब भी हम has have had इन तीन में से कोई भी auxiliary verb use करेंगे, उसके साथ जो हमारा main verb आएगा वो हमेशा अपने थर्ड फॉर्म में आएगा, यानी कि जिसे हम past participle भी कहते हैं। एक बार रिकैप कर लेते हैं। हमारी एक वीडियो थी जिसमें हमने बहुत अच्छे से स्ट्रॉन्ग और वीक verbs को जब पढ़ा था तो हमने इस चीज़ के बारे में भी उस वीडियो में डिस्कस किया था। If you have missed out, go and watch that video. तो यहाँ पे हम क्या देखेंगे, ईट हमारा present tense first form, ate past tense second form, eaten third form जिसको हम past participle कहते हैं। तो अब आपको दिमाग में ये बात रखनी है कि आप हर बार has have had के साथ इस थर्ड फॉर्म के ऊपर ही स्टिक रहेंगे। तो जैसे यहाँ पे हमारा पहला sentence है, she has eaten her meal. यहाँ पे देखो has के साथ हमने जो अपना main verb लिया है वो कौन से फॉर्म में लिया है, थर्ड फॉर्म, ईटन। मैंने ईट नहीं यूज़ किया, मैंने एट नहीं यूज़ किया, मैंने ईटन यूज़ किया। Hindi में हम कैसे बोलेंगे, वह अपना खाना खा चुकी है, मतलब कोई काम खत्म हो चुका है। तो यहाँ पे ईटन खाना मेरा ओ खाना खा मेरा main verb है, और जो has है वो मुझे ये बताएगा कि ये जो मेरा main verb है इसका टेंस क्या है। टेंस यानी कि यहाँ पे ये पता चल रहा है कि ये बात खाना खा चुकी है, present tense में चल रही है। Rosie had forgotten the keys, Rosie चाबी भूल गई थी। यहाँ पे फॉरगॉटन जो है वो मेरा main verb है और कौन से फॉर्म में है, अपने थर्ड फॉर्म में। इसका फर्स्ट फॉर्म होता है फॉरगेट, सेकंड होता है फॉरगॉट और थर्ड फॉर्म होता है फॉरगॉटन। फॉरगॉटन के साथ हमने had लगा दिया। इस had लगाने से मुझे क्या पता चल रहा है कि रोजी चाबी भूल गई थी, ये काम तो past tense में हुआ था, ठीक है, यहाँ से मुझे इसका होने का समय पता चला। They have decided to work hard, उन्होंने वे तय कर चुके हैं कि वे मेहन-, मेहनत करेंगे। यहाँ पे जो हमारा main verb है वो तो है डिसाइडेड, क्योंकि एक्शन तो इसी से पता चल रहा है, थर्ड फॉर्म में लगा हुआ है। अब इसके साथ have लगने से मुझे क्या पता चला कि ये मेरा पूरा का पूरा जो बातचीत हो रही है वो अभी present tense में चल रही है।
वे तय कर चुके हैं, ये बात अभी चल रही है कि वे मेहनत करेंगे। सो, अब जब हमने ये बहुत अच्छे से समझ लिया कि हमें present tense में, past tense में has, have, had को किस तरीके से यूज़ करना है, तो यहाँ पे अब हम देखेंगे कि अब हमारा has, have, you, had जो है उसके बेसिकली मेन तीन यूज़ होते हैं। कभी-कभी वो एक main verb का काम कर जाता है सेंटेंस में, कभी-कभी वो एक हेल्पिंग verb की तरह सपोर्ट करता है हमारे main verb को, और कभी-कभी वो MODALS की तरह यूज़ किया जाता है। तो सबसे पहले यहाँ पे हम main verb के बारे में सिर्फ समझेंगे। इन तीन एग्जाम्पल्स को जब हम देखें तो हम सबसे पहला सेंटेंस क्या है, Ekta has a nice car. Ekta यहाँ पे सिंगुलर सब्जेक्ट है, एक अकेली लड़की है, और हम ये जो बातचीत कर रहे हैं ये अभी present tense की कर रहे हैं, ठीक है। हम कैसे बोलेंगे, एकता के पास एक बढ़िया सी गाड़ी है। तो यहाँ पे सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ हम क्या यूज़ करते हैं, has. यहाँ हमने has लगाकर अपने इस पूरे सेंटेंस को कंप्लीट कर दिया। अगर आप बारीकी से देखोगे तो इस पूरे सेंटेंस में क्या आपको कहीं पे कोई main verb नज़र आया, जैसे कि रन, जैसे प्ले, स्लीप, ऐसा कोई एक्शन वर्ड नहीं। They have a holiday today. They यानी कि अब बहुत सारे लोग हो गए, प्लूरल सब्जेक्ट, टुडे यानी कि present tense, आज की बात हो रही है, तो मतलब हम क्या इस्तेमाल करेंगे, have. यहाँ पे हमने have लगाकर सेंटेंस को कैसे समझाया, आज उनकी छुट्टी है, they have a holiday today. I had fever yesterday. अब येस्टरडे सुनते ही आपको तुरंत क्लिक हो जाना चाहिए कि हम past tense में चले जाएंगे। Past tense में जाने के बाद आप अपने सब्जेक्ट को देखेंगे। सब्जेक्ट क्या है, सिंगुलर, आई। तो मैं क्या इस्तेमाल करूंगी इसके साथ, had. मज़े की बात तो ये है कि हम past tense में जब जाते हैं तो चाहे सिंगुलर सब्जेक्ट हो चाहे प्लूरल सब्जेक्ट हो, हमारा काम तो आसान है क्योंकि हमें had का इस्तेमाल ही करना है। I had fever yesterday, मुझे कल बुखार था। Has, have, had का सेकेंड रूल देखते हैं जो कि वो हेल्पिंग verb की तरह करेंगे। तो हेल्पिंग verb की तरह अगर हम देखें तो हम फिर से तीन सेंटेंसेस को एनालाइज करेंगे। एक पिछले सेंटेंस में मैंने सिर्फ ये लिखा था Ekta has a nice car. अब यहाँ पे मैंने एक छोटा सा एक्शन वर्ड इंसर्ट किया है, Ekta has bought a nice car. अब अगर मैं आपसे कहूँ कि इस सेंटेंस में main verb पहचानिए तो आप लोग मुझे तुरंत बताएंगे कि it is bought. Bought का मतलब खरीदना। Ekta has bought a nice car. Ekta ने एक बहुत बढ़िया गाड़ी खरीदी है। यहाँ पे has सिर्फ एक सपोर्ट दे रहा है हमारे main verb को।
एक बेसिक रूल जो आपको हमेशा याद रखना है, वीडियो के स्टार्टिंग में हमने बात की थी, चाहे आप HAS यूज़ करेंगे, HAVE यूज़ करेंगे या had यूज़ करेंगे, उसके साथ आप हमेशा थर्ड फॉर्म की ही बात करेंगे। तो यहाँ पे अगर हम देखें, HAS के साथ हम बॉट लगा रहे हैं, हम कभी भी बाय नहीं लिखेंगे। They have planned a picnic today. They यानी कि बहुत सारे लोग हैं, टुडे आज की बात है, तो हम लोग present tense में प्लूरल सब्जेक्ट के लिए HAVE को यूज़ करते हैं। और हमारा मेन एक्शन किससे डिसाइड किया जा रहा है? प्लान्ड। They have, उन्होंने आज एक पिकनिक प्लान किया है। I had moved to US before she came. I singular subject, मैं यहाँ पे अगर हम ध्यान से देखें तो मूव्ड, मूव्ड यानी कि हम थर्ड फॉर्म अगेन यूज़ कर रहे हैं। और ये सेंटेंस को अगर हम Hindi में बोलेंगे तो कैसे, मैं यूएस जा चुका था उसके आने से पहले, ठीक है। तो यहाँ पे आई के साथ had सिर्फ एक सपोर्ट सिस्टम है, Main verb अभी भी हमारा मूव्ड ही है। तो यहाँ इन तीन एग्जाम्पल्स में हमने अपने HAS have had को सिर्फ एक हेल्पिंग verb की तरह इस्तेमाल किया है, रूल को ध्यान में रखते हुए कि जो हमारा Main verb रहेगा वो हमेशा थर्ड फॉर्म या फिर पास्ट पार्टिसिपल में जाएगा। अब आता है हमारे HAS have had का थर्ड यूज़, जब हम इसको MODALS की तरह इस्तेमाल करते हैं। ये बड़ा इंटरेस्टिंग यूज़ है, इसीलिए कई बार आप सबको मैं यही रिक्वेस्ट करती हूँ कि वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, क्योंकि इस वीडियो में जो सबसे इंटरेस्टिंग पार्ट है वो हमारे वीडियो के एंड तक पहुँचते पहुँचते आ रहा है। सो, यहाँ पे हम इसको MODALS की तरह कब यूज़ करेंगे, जब when someone is forced to do some work, जब हमें किसी, जब किसी को कोई काम ज़बरदस्ती से करना पड़ रहा है बिना उसकी इच्छा के, तब हम HAS have had को बड़े ब्यूटीफुली इस्तेमाल करते हैं। कैसे? I don't want but I have to write this. I don't want, मैं नहीं चाहती हूँ पर मुझे ये लिखना पड़ रहा है, पर मुझे ये लिखना पड़ रहा है, यानी कि ये काम मेरी मर्ज़ी, मेरी विश के अगेंस्ट हो रहा है। तो यहाँ पे मैंने कैसे अपने HAS have को इस्तेमाल किया, यहाँ पे आई के साथ आप सब समझते हैं, आई के साथ हम हमेशा HAVE लगाते हैं, हमने कभी HAS नहीं यूज़ करना है, ये हमने वीडियो की स्टार्टिंग में बताया था। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो I have to write this, यहाँ पे हमने HAVE के बाद एक टू का इस्तेमाल भी ज़रूर करेंगे इस वाली कंडीशन में।
She has to do that job. She यानी कि सिंगुलर सब्जेक्ट है तो सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ या तो has या फिर had, बट ये सेंटेंस present tense में है तो हम कैसे लिखेंगे, उसको वो जॉब करनी पड़ रही है। यहाँ पे अगेन हमने has के आगे एक छोटे से टू का इस्तेमाल किया है। Mohan had to come to Mumbai to get a job. Mohan को मुंबई आना पड़े, पड़ा था एक जॉब ढूंढने के लिए। यहाँ पे मोहन सिंगुलर है और past tense की बात हो रही है, ठीक है, कि वो गया था मुंबई, तो had यूज़ किया हमने, had के साथ फिर से हमने एक टू लगाया। तो जब हम अपने इन तीन ऑक्सिलरी verb को MODALS की तरह यूज़ करते हैं तो आपको एक कंडीशन हमेशा याद रखनी है कि इन तीनों के आगे आपको इस टू का इस्तेमाल ज़रूर शो करना है to show that compulsion. Video को एंड करते हुए मैं सिर्फ आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि वीडियो को बहुत ध्यान से देखें, एक बार समझ नहीं आए हैं कॉन्सेप्ट्स बेशक दोबारा रिपीट करके देखें, क्योंकि has, have, had इस तरह के जो हमारे auxiliary verbs होते हैं इससे हमारी grammar की फाउंडेशन बनती है। इसी तरह से एक हमारी और वीडियो है जिसमें हमने do, does और did के बारे में भी डिसाइड, डिस्कस किया है। आपको टाइम मिले तो उस वीडियो को देखना ज़रूर याद रखें। चैनल का सब्सक्रिप्शन बटन ज़रूर प्रेस कर दें और don't forget to press the bell icon ताकि आपको इसी तरह की आने वाली इन्फॉर्मेटिव वीडियोस की इंफॉर्मेशन टाइम टू टाइम मिलती रहे। Stay tuned.